हलो योट्यूब, मॉर्निंग एपिसोर हाजीर है एक नए वीडियो के साथ गाईज अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबा ले ताकि जब मैं न्यू वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किसी भी डिवाइस में चैट आप का दो एकाउंट एक साथ रन करना हुआ तो वो किस तरह से करेंगे तो शुरू करते हैं आपके डिवाइस जैसे के शौमी, एसस, सैमसंग, वीवो, ओपो, हवाई और ओनर इन सब मोबाइल में एक फीचर आता है जिसका नाम है डूल अप्स या फिर डूल मोड भी आप कह सकते हैं इस फीचर के थूँ आप अपने मोबाइल में किसी भी चैट अप का दो एकाउंट एक साथ रन कर सकते हैं तो आये देखते हैं कि ये डूल अप्स फीचर की लोकीशन हमें कहां पर मिलेगी और हम इसे कैसे यूज करेंगे तो सबसे पहले हम लोग सैमसंग मोबाइल में देखेंगे कि ये डूल अप फीचर को किस तरह से एक्टिवेट करेंगे और किस तरह से हम किसी भी चैट अप का दो एकाउंट एक साथ रन कर पाएंगे तो अगर आपका मोबाइल सैमसंग का है तो आप ये सारे स्टेप्स को फॉलो करके डूल अप्स फीचर को एक्टिवेट कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले सेटिंग में आएंगे सेटिंग में आने के बाद नीचे आएंगे तो यहां पे आपको एडवांस फीचर का ओप्शन दिखेगा तो इस पे क्लिक करेंगे अब आपको डूल मैसेंजर के ओप्शन पे क्लिक करना है जैसी आप इस पे क्लिक कीजेगा आपके मोबाइल में जो भी वाट्सेप, फेस्बुक, मैसेंजर, चैट अप है उनके लिस्ट आपको दिखने लगेगी अब आपको चिस भी चैट अप का डूल एकाउंट यूज करना है उसको चूज कीजे मुझे वाट्सेप का बनाना है तो इसलिए मैंने वाट्सेप चुना है तो जैसे ही आप अपना डूल एकाउंट चूज करेंगे उसके बाद आपको उसे इंस्टॉल करने का आप्शन आएगा तो यह देखिए यहाँ पे WhatsApp को install करने का option आ रहा है तो यहाँ पे install पे click कर लेंगे फिर confirmation पे click करेंगे अब allow कर देंगे यह रहा मेरा WhatsApp का दूसरा account अब मुझे जिस भी number से इस account को create करना है वो मैं कर लोगे तो यह सारे step को follow करके आप भी अपने WhatsApp का dual account एक ही device में use कर सकते हैं या फिर जिस भी chatting application का dual account आपको create करना हो आपके सारे steps को follow करके create कर सकते हैं That's it, इतना ही करना था तो यह देखा हमने कि Samsung के mobile में कैसे dual apps feature को use करेंगे अगर आपके पास Xiaomi, Vivo, Oppo, Hawaii या Honor में से कोई भी mobile है तो हम आपको यहाँ पे इन सब mobile में dual apps या फिर dual mode feature को run करने का step बता रहे हैं उसे follow करके आप अपने mobile में भी ये feature को run कर सकते हैं और फिर किसी भी chat app का दो account एक साथ create कर सकते हैं mobile में किस तरह से आप dual app feature को activate करेंगे उनके location दिये वे हैं तो यह सारे steps को आप follow किजिए और आप अपने mobile में dual app feature को on कर लेजे तो इस वीडियो में इतना ही इस तरह की और भी interesting वीडियो देखने के लिए आप यहाँ आई के आइकन पे क्लिक करके देख सकते हैं उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा गाइस प्लीज लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलें आपके एक लाइक मुझे बहुत motivation देगी वीडियो बनाने के लिए तो प्लीज लाइक जरूर करें और कमेंट में बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा आप चाहें तो मुझे Facebook और Instagram पे भी follow कर सकते हैं चल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ